अज़ाब नाजरीन मैं सन्यम आजाज और आप देख रहे हैं स्पेशल रिपोर्ट से पहर के चार बच चुके हैं और हमारे स्टोडियों से लायू नश्रियात में आज स्पेशल रिपोर्ट में हम आग लगने का बड़ा वाका पेश आया है और आग लगने के साथ-साथ के स्पेशल रिपोर्ट में हम बड़ी खबरों पे नजर रखेंगे जमू कश्मीर में जो गैमलिंग है जुआ है वो एक मुसीबत बनता जा रहा है नौजवान इस जुए की जद में आ रहे हैं लेकर समसे पहले हम आपको बड़ी खबर से बाख़बर करते हैं और बाख़ यह कल शाम का वाका है और कल शाम को सदार्टी इंतखाबात के लिए जो रिपब्लिक पार्टी के नामजद्दी कबूल करने के बाद पनिंसूला में डोनाल ट्रॉम्ट जो अमरिका के साब का सदर भी रहे ही उन पर नजदीक से गोलिया चलाए जाए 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 और उस ग डोनाल ट्रॉम्ट आई महां कहा होगा या आई मोज जो कुछ भी कहा होगा लेकिन कहान जखनी उसका खर हो गया और उसका दाया कान जो है इस शूटर की मुतदेद गोलिया चलाए जाने के वाके में जखनी हुआ एक वीडियो फुटेज भी सोचल मीडिया पे बड़ा वा तो एहां जोब आई मैं इसवकत अमरीकी सद्र भी ए हैं जोब आई डोनाल ट्रॉम्ट पिशला इंतखाबात में हमने सामने थे तब बाइडिन जीता था तो आपकी बार में आपको याद होगा अमरीका में जो सिच्वेशन बनी डोनाल ट्रॉम्ट की सेलेक्शन हाटने के जहां पर बहुत कुछ हमने उल्टा सीधा भी होते हुए देखा उसके बाद आज पहली बारा हिस्सा हुआ है कि किसी साब का सदर पर इस तरह से गोलिया चलाए जाने का वाका पेश आया है एक तस्वीर के जलग देखेगा डोनाल ट्रॉप जो है आप तोर पर कश्पीरी में उसको डोनाल ट्रॉप के भी कहा के नाम से भी जाना जाता है तो दूला डोनाल ट्रॉप या डोना ट्रॉप जो भी है उनका ये सुच्वेशन जो है आप ये अमरीका के सदर जहां दुनिया की सबसे बड़ा नेट्वर्क है इटलिजिनस नेट्वर्क माना जाता है सी आई स्वा डूनाल्ड ट्रम्प पर हुए इस हमले पर अफसोच का इजार करते हैं अपनी नाराज़गी का इजार करते हैं उनके साथ इजार इताजियत ही हम क्या सकते ही जिसको ने कंडम भी किया और उनकी रिकावरी की दुआ भी की और काक हमारी दुआएं साथ में हैं अमरीकी कि अवाम के साथ और डूनाल ट्रम्प की साथ उनने डूनाल ट्रमप का अपना दोस्त भी बताया थे अब देखें स्पाशल रिपोर्ट और स्पाशल रिपोर्ट में हमने अमरीकी साथ इजनौला ट्रम्प कांग के हाशे से जो गोली निकलिया है उसके वाक्षे से आपको बाखावर भी किया लेकिन आपका अब नाजरीन हालात वाकात में जम्मो कश्पीर ख्यालात से हन्दवारा में एक दरजन के करीब इसी राजवार के यम्रड के इलाके में जम्रड के गाउं में एक दरजन के करीब मकाना जो है नजरात तिश्रूए है और यहां पे सबसे बड़ा अल्वियां यही यह बताया जाता है कि इंटरनेट आज के जमाने में टक्टोलजी आज के जमाने देखो नेटवर्क आज के जमाने लेकिन इलाके में नेटवर्क नहोंने की वज़ा से आज जो है वो करीब ग्यारा बजे लगी लेकर साड़े बारा बज़े के करीब हंद बाडा से करीबन 10-15 किमेटर की दूरी पर जो फार स्टेश इता वहां से लोग आई तब को याद होगा जब यहां पर मखरू सरकार थी तो यहां पर बड़े अड्मिस्ट्रेट्व यूनिट्स बनाए गए थे तब तासील ही नयापते बनाएगी लेकिन जो बेसिक जरूरते थी कश्मीरी की उसकी तरफ द्यान नहीं गया तब वो नयापते बने अदालते बने त सब्सक्राइब जाता मीडिया क Sadly Emergency Service को तो बन्दम चे से लेकिन जब तक लोग Network alta गावं से बहार आये वहां पॉंच और उसके बाद अद्ध इनुने फारेडेण सी सर्विस को फोन کیा था फ्टास गाड़ीय कि गाड़िया महा पर आई तब तक आग लगी हुथी आज इंतिसामिया वहां पर पहुंचे ज़ी साब जाहिर सरकार का रेड क्रास से वहां पर दो-तीन कमले भी डी गई होगी तो-तीन किलो राशन भी दी जाए गई फोगी आज कि निखाविया करेंगी लेकिन यह बहूत से सवाल खड़ा होते हैं क्या यह दो तीन किलो पाएंच किलो डस किलो राशन से उन घरीब का ईड़ सकता है उन घरीब की जो नुकसान हुआ है व भरपाई उसको हो सकती है 2-4 kg राशन देने से या 5-10 कंले देने से 1 Tent भी दिया होगा घृँल कोई जो मकान की रेनोवेशन या रीकंस्ट्रक्शन के लिए लखड़ी जो पजार से लानी पढ़ती है dishwasत्या उस कुई जो परेकिमत जहाई वह erlebt जाएदा आस्मान पे चुरही होती है, 3-4,000 पे में दियोदार कंपर सप्थ मिलता है, कायब 1-2,000 के आसपरस मिलती है, तो गाउं का या आदमी कैसे वो मकान बना पाए, वो शहर का गाउं का, कैसे मकान बनाए पाए, सरकार रहाबिलिटेशन की बात करते है, सरकार रहाबिल चावल या दस बारा कोई तल किलो चावल या दो दस पाई दस कमले रेड क्रास में रुपया हजार दस दार क्या उसे किसी मकान को पिछले दो सालों मैंने जितने भी बिल्डिंग्स देखी जिनके आग लगी उनको उन लोगों ने दुबारा तामीर अभी तक नहीं करा यह अ हंदवारा में जो आग लगी है राजा इसाख हमें हंदवारा से जोईन करेंगे जानी कि हम उन से आग लगने की वज़ा तो साफ जाहर है फार एंड़ अमर्जन सी सर्विस के कुछ और दारों ने बताय कि बिजले के शॉट सर्कुट की वज़ा से लगी है लेकिन फार सर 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 बतायेगा क्या वाका पेश आया रात को डेड़ बजे ये जो यम्रड में आग लगी उसके बाद फार सर्मिस देर से क्यों पहुंचा जी सर्म मैं आपको बताते चलूं कि वहां पे आग शाम देर गई अचानक नमुदार हुआ है बता यूं जा रहा कि बिजली के शा पढ़ा जिसके वज़े से जो है वो काफी लेट उनने जो है फायर सर्विस डिपार्टमिन्ट को जो है कंटक्ट करना पढदा है जिसके कारण जो है करीबं दस से ज़्यादा मकाना जो है जिन्हें काफी सारे मुशकिलाथ हुए थे वो नमें बता यूं जा रहा है कि केमिशनर कुफवारा आये थे और उनके साथ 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 and कुछ फूड किटे भी उनने जो है तक्सीम के गई और उनके साथ सा जो है उनने यकीन है कि जहां तक administration की कुशित रहेगी कि अमदाद के फूरं तो जो है उनके नाम भी लिखे गए हैं लेकिन उनको यकीन दिलाए कि administration पूरी तरीक से आपके साथ है बहुत शुक्रिया इसाख दुबारा हम आपके पास आएंगे राजा इसाख आपके साथ तारिक साथ भी रहेंगे उनसे हम बात में बात करेंगे लेकिन पहले हम आपको नाजियन बताते चली कि यहां पर आग लगी fire and emergency service डेड़ गंटे लेट पहुँची वो network नहोंने की वज़ा से चली हम ज़रा दूसरे मुदे पर चलते हैं आज के special report में हम कुछ बात बताएं आपको आज 11 जमाद के नताइज का एलान भी हुआ है 11 जमाद के नताइज में आज 72 पीसद बच्चे जो है वो पास करार दिये गए हैं 123,00026 बच्चों ने इम्तिहानात में शमुली अख्तियार की थी 88,396 बच्चे आज 11 जमाद में पास हुए हैं और लड़कियां एक बार फिर बाजी मार गई हैं लड़कियों ने आज 75 पीसद लड़कियां जो है वो पास हुए हैं बड़कों मैं से 69 अने 79 फीसद लड़के जो है वो पास हुए हैं इन 11 जमाद के नताइज पे मुझे बहुत इतराज है जो भी आया उस पे इतराज ने मुझे इतराज है अप्रिल 2 को एक्जाम शुरू हुए थे आज जुलाई है जुलाई की 14 तारीक है अप्रिल में जून जुलाई अप्रियल का महीना, में का महीना, जून का महीना, जुलाई के पंदराने, साड़े तीन महीने बाद रिजल्ट 11 जमात का डिक्लियर्ट किया जाता है अब ये बच्चे कब एडमिशन लेंगे, कब दूसरी क्लास में जाएंगे और ये बच्चे पिछले साल के एक्जाम दे रहें, पिछले साल का जो इनका येर हुआ था उसका तो हमारी तालीम पे एक बड़ा सवाल है, हमने परसू ही आपको तालीम के निजाम के हवाले से एक स्टोरी दिखाई थी और उस स्टोरी का में फालू आप भी बहुत मिल रहा है, हमें कल ही एक दोस्ते फोन करके बताया कि महिकमेत तालीम के सोगाम लूलाब जून में एक टीचर जो हैं, वो एजडीम आफिस में पटवारी का काम करते हैं वो महिकमेत तालीम में कही नहीं है, वो पटवारी का काम करते हैं एजडीम आफिस में, उनका नाम भी हमें बताया गया है, कि स्कूल में बताये हैं, हम सीयो को पौरा से गुजारिश करेंगे, सोचल मीडिया पे कल खुछ हमारे जो टीचर्स, यूनियन्स वगरा हैं, उनक कलर का काम जो है, वो टीचर कर रहा है, दोजार पांच से वहाँ पी है, तो ये है वो अलमिया जो बच्चे आज लड़के जो है आज फेल हुए 69 परसन उनका रिजल्ट आया है, ये अलमिया है, और फिर रिजल्ट आने के बाद अब कब ये बच्चे स्कूल जाएंगे, नौजवानों को नए जमाने के हालात वाकात से रोश्टास कराता है, और मुक्तार रहमेडार की सरवराई में मुनकद इस इजलास के दोरान, नौजवानों के इलाके के मुक्तलिब मसाइल के हवाले से आगाही दी गई, बढ़गाम में इन दोनों, शीया सुनी इत्हाद क की बातें भी की जा रही है, और साथ साथ मैं, आज मुहरम के मुक्दस दे आयाम चल रहे हैं, इस दोरान इन नौजवानों को अपनी जमदारी से आगाह भी कराया गया, और नौजवानों को बताया गया, कि मुवाश्टे के बहुत से मन्फी पहलू हैं, पॉजटूथ हैं लेकिन मन्फी पहलू हैं और उन मन्फी पहलू हैं से हमें अपने आप को बचाना भी है, और अपनी सोसाइपी को भी बचाना है, तो बढ़गाम मैं आज FM Youth Forum कश्मीर की तरफ से मुनाकदी मीटिंग को दोरान नौजवानों को ये दरस, ये सबक भी पढ़ाया गया, कि आन आने वाला वक्त हमारा है और आने वाले वक्त के हवाले से हमें आजी तैयारी करनी है आने लिए गयारी करोगाम मैंने बूझ पर दोरा हुए., अबर जोएं अपरे लागेडीर कंशे नौगादी तरफ से जुखत्ष को पारां के अगभाण हो कि एससे अधियू कर्मे ऐसे नाौगि बिश्ञे जो बादाशए नौगा मैं घृ पोई झालेधकि मैं बर्गाम में FM Youth Forum की तरफ से प्रोग्राम मुनाकद नौजवानों को आगे की तरगीद दी गई लेकिन हमारा नौजवान कहां जा रहा है पाकिस्तान में आज जमू कश्मीर के अकनूर के एक नौजवान की लाश दर्यापत दिया इस नौजवान का नाम जो है ये अकनूर जम लाश का मिलना बताया जाता है कि दर्याइच चिनाब से बैते हुए पाकिस्तान पहुंचा है पुलिस ने 11 जून को इस मामले में 12 जून को एक इतलाई गमशिद्वी के ताहतिक रिपोर्ट भी दलज कराई थी और अंदाजा किया जाता है कि शायर इसने खुदकशी किया क अनलाइन जूए में इसको बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है उसकी वज़ा से इस्तिबाद में खुदकशी की यह अभी अंदाजें हैं अंदाजों में पुलिस नाकिकात कर दिया और उसके लवाकी ने वजिर अजम हिंद से अपील किया कि उसकी डेड वाडी को वापस ल को देखने उसकी रिपोर्टिंग करने के लिए गए तो वापसी पे मुझे हन्वारा में बहुत से बुज़र्गों ने बताया कि वहां कहर बर्पा हर नवजवान ओन लाइनिंग में मुद्ला हुआ है और बहुत से दौजवान जो दुकांदारी करते थे जो बिजनस करते इस उमीद के साथ कि अक्सर आपके बचे जो हैं जो करज़दार हो चुके हैं जो करज़ू में डूब चुके हैं उसकी कहीं ने कहीं एक वज़ा ऑनलाइन गैम्लिंग भी है तारिक अमद्बांडे साब मुझे हदवारा से बरायरास जोई कर रहे हैं मैं उनसे तारिक साब बहुत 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 शुक्रिया है तारिक साब का हम कापी शुक्र गुजा रहे हैं खासकर वाइस टीवी और्दू का जो वक्तन फाक्तन इतने बड़े मसायल उठाकर इन मुद्बों को उठाकर लोगों तक पहुशाना चाहते हैं ताकि इनका कोई अजाला किया जाए इ मुझे हनवारा में कुछ बुजर्गों ने बताया कि हनवारे की 20% आबादी जो है वो ऑनलाइन गैम्लिंग में मुपतला हो चुकी है और बहुत से लोग करस्दार हो चुके हैं दुकानी डूब रही है बिजनेस डूब रहा है वो ऑनलाइन में इंवेस्ट कर रहे हैं क्य मैं बताते चलों वाई नाकामी मताही कारवां जाता रहा कारवां के दिल से ऐसा से जियां जाता रहा यह जितने भी आपने इशूज उटाए बिल्कुल ग्राउंड जीरो लेवल पे भी जब हमने चर्क किया है हमारे जवान पहुत सारे बुरायों की तरफ अद्वियात की ड्रग्स की तरफ और इस गेंबलिंग की तरफ बनवस हो रहे है हमारे जो हमारी जानकारी है इसके मताविपिखी है जब हमने मुक्तिलिव शाओं में मुक्तिलिव लोगों से बात की तो पता चला कि हमारे नौजवान जो कल तक बिजनस के मामले में हंद्वारा आ चुके लेकिन आनलाइन ये गैंबलिंग जो खेल रहे हैं इसकी वज़ा से इसकी बुदावलत से वो हार बैटे और हार की यही वज़ा है कि वो विल्कुल बुरे कामों की तरफ रागिप हुए है जिसकी वज़ा से आज के यहां जितने भी पैरेंट से वालदयन को लेके अपने सबकी बनती है मेरी भी है चूकि मेरी जमिदारी यहां कि मेरे पास पहुंची बात मैंने टालिविजन पे आप लोगों को सबको जगाने कोश्ट की हन्वारा में यह लग कैसे लगी है कुछ पता चल रहा है कैसे सब लोग इस ऐसा ऑन-लाइन गैंबलिंग में आ चुके हैं देखे सर, देखे सर, सबसे पहले मैं बताते चलू कि सबसे पहले जो बड़ी मुश्किला आते हर जगा पर जो हम पाते है वो है कि आज के नवजवान बिलकुन अल्ला और उसके रसूल सुलसम के बतावे तरीकों की तरफ रजू इलाला नहीं हो पा रहे है कुरान की एक आयत है ला तक्रिव रिबा ला तक्रिव रिबा यहनी कि आप इस जोए की तरफ जाओ भी मत लेकिन बदनसीब है कि आज कर हमारे नवजवान जो है इनूंने अल्ला और उसके रसूल सुल्सम के तोर तरीकों को पुला डाला है इन्होंने अपने वालतेयन के हुकुकों की पामानी करते हैं, नाफरमानी करते हैं, वज़ा यही है कि आजकर हम देखते हैं नौजवान बुराईयों की तरफ रागिब होते जा रहे हैं, कल ही कि अगर हम बात करें हंदवारा से तो हमने देखा यह नौजवान जो थे पहले लाने से पहले इनको शरूर लाते हैं फिर शराबा के देते हैं इनको बैगाया जाता है इनको पाइंसूं के जांसे में लाया जाता है और ये अपने अकल इतने आमत लोग बन बैटे हैं यह happy इनों अपनी प्रापरटी तक निए लांगी sandamma jaz VISTA मैं यहां से बताथे क चलो कल ही हमारी जानस्त में आया है, हमारी इंफार्मेशन के मुताबिक बाजार में जो नव जवान दुकाने चला रहे हैं कि बतीस लाग एक ने हार बैटा, दूसरे ने मोर अपरांक्स में इप सोर्च सार तु भी बलीवड, टैन लैक रुपिया वो हार बैटा है, कही ने क ही समाज का भी हक बनता है कि इनको रोके, ऐसे प्रोग्रम किये, जैसे सनमिजास साभ आपने किया, मैं आपको तहीं दिल से शुकुर गुजार आपका, कि यह हमारे उल्मा हसराद का भी हक बनता है, आईमा हसराद मास्जित में इसको इन टापिक जमा के दिन बनाए, सोशल एक्टिविस्ट जितने भी लोग हैं अवरी नुक एड करना इनको बता दिया जाए अल्लाव को इसके रसूल स्थम का तारफ दिया जाए जब आप इन चीजों से दूर किनारा कश हुए है तो इन चीजों का होना तो लाजमी ही बात है चलिए यही बहुत शुक्री आपका मुझे जाइन करने के लिए हमारे मौशरे का ये मन्फी पहलू है इसके लिए हमें लड़ना पड़गा हमारे साथ तारिक बांडे साथ हंद्वारा के सोचल एक्टिविस्टें सिवल सोसाइटी की सथ मबस्ता ही और जिम्दारी है चाहे स अपने का बिट अबर ऑट विए हमारे बहुत ने अजल्क लिए हमारे भाट फिट होगा यह तो आज़कर लगाते हुए नजराए गेंगे टीम बनाती हुए नजराएंगे उसमें भी आपको बहुत नुक्सान होता है यह याद रखेगा वह बड़ी-बड़ी कंपनी जो हैं इस मुफुत में नहीं बनती है वापकी पैसे से बनती है आपके खरीब के पैसे शायद आपको हलका हलका लूटा जाता है उसमें ज्यादा जल्दी जल्दी आपको लूटा नहीं जाता है लेकिन लूटा जरूर जाता है रोज का आपको अगर हजार दोजार प सुलगाते हैं और साथ साथ में दुनिया में भी आप जो है कहीं कहीं रुसवा भी हो जाते हैं जब आपका यह सारा सिस्टम बैठ जाता है तस्वीर के एक रुख और तस्वीर के दूसरे रुख से आपको इबाँ खबर करें स्रीनागर के इंतजामिया था बड़ा फैसला अभी कुछ देर फैसले आया है और स्रीनागर के इंतजामिया ने आठ महरम का जो जलूस गुरू बजार से दलगेट के लिए वया बढ़शा आपको हर जगा पे कहीं ने कहीं जो हमारे वोलेंटियर्स होते इसमें काम करते हुए नजर आएंगे तसावीर पोनिचके जहां पे अंजुमन की तरफ से आज लंगर भी लगाए गये थे और इन लंगरों के दौरान जो रह चलते अज़ादार हैं लोग हैं रह चलता जो करिया है उन्हें पानी पिलाया जाता था खाना खिलाने की व्यवस्ता की जारी थी और एक तरह से एक मैसीज था कि हम आपस में जो जिस मज़ब का है इंसाने और इंसानियत का दर्स हमें जारी रखना चाहिए जमू में की जो पुंच में ये लंगर है अंजुमने की तरफ से लगा उन्जमने जाफ्री एक्टर से वहां पे मुनाक्ट किया गया था और मुहरम के हवाले से आयाम चल रहे हैं और आगा स्वीद मुहम्मद जो हैं और मुहरम आयाम के हवाले से जिम्मदाग्या भी बता रहे हैं इस सवाल खुरुब रह्मत लिलालमी सुललाह लगाली वालिवस्थी नूरी चश्शिम युजन उस दाश्यत वरी ब्रूहा उशहीद करने मगर मुझनिस दिशो तमाम आलम इंसानी तसमाज इंसानी करदार इमाम हुसेन इस शिवान लबन इमाम हुसेन इस अमें बापत शहादत क्या जिए टोट नभी सुललाह लगाली वालिवस्थी में फर्मो इनना खुसेन मिस्वाव लुदा वस्भीन नजाब इमी साति इत दुनीया साई तश्वीध न एनिगर्टिसी तेने अनिगर्टिस वज़े हमेश में घाष ही ज़रूरत इमाम हुसेन पाइगाम शू इमाम पाइगाम अफर्मू हुसेन शुत्स चारादा युछाथ आने ग्रेटिस्ट नूर इन्यतसमस अपदेल करा। आने उकोट शु हमेश्च बगर आध्चा है कि नूर ही जोगा। आप देख रहे हैं स्पाशियल रिपोर्ट थोड़ा सा वकत बचा है कुछ सेकंड बचेंड लेकिन इन सेकंड को ज्यादा बनाते हुए मैं आपको बताता चलों गांदरबल के आहमद नगर से गदूरा की तरफ से जो लिंक रोड था जो गांदरबल और सीनागर को मिलाता था करीमन साड़े तीन किलमेटर का इन लिंक रोड जो है इस पे आज मैगडम डाला जारा था और मैगडम डाले जाने पर मुकामी लोग फुशी का इजार कर प्रोड सरकार का शुक्रिया अदा करे थे बता रहे थे कि मुद्द तुम बाद या वर्सुम बाद 20 साल बाद तो ना सही लेकिन वर्सुम बाद इलाके के लोगों की दरीना मांग जो है वो पूरी हो रही थ साथ साथ गावनर इंतजानिया का शुक्रिया किया जाता था बता जा रहा था किस लिंक रोड पर मैगनमाइज होने की वजह से आस पास के साथ साथ दूर दराज के लाके के लोगों को सोरा मेडिकल चूट पहुचने में बड़ी राहत भी होगी तो नाजरीन ये था अभी की खबरों से रहिए गबाख खबर हमारे साथ वैस्ट अलवी नोदू पर तब तक के लिए अलापी